नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं blue sea 2020 initiative के बारे में। ये जो पहल है ये चाइना के द्वारा की गई है। ये प्रोजेक्ट वैसे तो चाइना ने अप्रैल के महीने में अनाउंस कर दिया था, लेकिन इस प्रोजेक्ट को लेकर अब कुछ एक्सपर्ट्स हैं जो बोल रहे हैं कि ये प्रोजेक्ट असल में चाइना जो दिखा रहा है वैसा असल में है नहीं। ये प्रोजेक्ट मेनली कॉन्सेंट्रेटेड है in the South China Sea. इस प्रोजेक्ट की आड़ में चाइना क्या कर रहा है, हम उस चीज़ की चर्चा आपके साथ यहाँ पर करने वाले हैं। साथ ही में आपको बताएंगे कि blue sea 2020 प्रोजेक्ट के ऑब्जेक्टिव्स एंड एम्स यहाँ पर एग्जैक्टली हैं क्या। सो आइए स्टार्ट करते हैं, बट बिफोर दैट प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, StudyIQ एजुकेशन, और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। यदि आप इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। Right, so as you can see, ये आर्टिकल है द डिप्लोमैट का, pay attention to China's blue sea 2020 project, यानी कि बेसिकली इस ऑथर ने भी यहाँ पे लिखा है, is China quietly securitising marine environmental protection in the South China Sea. अब ये जो लाइन है थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, हम इसी को यहाँ पे डिसाइफर करेंगे आपके सामने। बेसिकली blue sea 2020 प्रोजेक्ट है क्या? ये प्रोजेक्ट चाइना ने अनाउंस किया था 1 अप्रैल को। China commenced an 8 month long Bihai 2020 या फिर blue sea 2020 initiative. 1 अप्रैल से लेकर के ये प्रोजेक्ट चलने वाला है नवंबर 30 तक के लिए। ये प्रोजेक्ट कौन चला रहा है? चाइना की कई सारी एजेंसीज यहाँ पे मिल करके इस प्रोजेक्ट को रन कर रही हैं, जिसमें से अगर आप देखें कोस्ट गार्ड है, ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क है, नेचुरल रिसोर्सेज एजेंसीज है और एनवायरमेंटल मिनिस्ट्रीज हैं। ये सभी मिनिस्ट्री, कई सारे मंत्रालय यहाँ पे डिफेंस के भी हैं, पर्यावरण के भी हैं, उसके बाद, अ, रिसोर्सेज के भी हैं, ये सभी मिल करके इस प्रोजेक्ट को चला रहे हैं। और इसका जो उद्देश्य बताया जा रहा है that is marine environmental protection, यानी कि समुद्री पर्यावरण संरक्षण, ये चाइना यहाँ पर इस चीज़ को बता रहा है। और इसके एग्जैक्टली अगर हम देखें तो 8 की एरियाज हैं जो कि चाइना यहाँ पर फोकस कर रहा है। ये 8 एरियाज हैं marine engineering construction, offshore oil exploration, dumping of marine waste, shipping and other operations, उसके बाद sea sand mining and transportation, marine protected area, land based pollution, marine ecological environment. आप ये देख सकते हैं ये 8 एरियाज हैं, क्लियर है। लेकिन यहाँ पर असल में प्रॉब्लम इज़ कि ये जो एरियाज चाइना बोल रहा है, अगर हम यहीं तक देखें तो हमें लगता है बहुत ही अच्छी चीज़ है। चाइना बेसिकली समुद्री पोल्यूशन को कम करने के लिए और समुद्री पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए ये चीज़ें कर रहा है। लेकिन इस इनिशिएटिव को लेके, इस पहल को लेके कई सारे जो पड़ोसी देश हैं साउथ चाइना सी में चाइना के, वो इस चीज़ को लेके काफ़ी परेशान हैं। South China Sea neighbours uneasy as Beijing expands enforcement actions, उनको इस चीज़ का लेके थोड़ा सा डर लग रहा है। यहाँ पर मैं बताता हूँ आपके सामने कंसर्न्स क्या-क्या हैं। जो यहाँ पे डिप्लोमेट्स हैं और एक्सपर्ट्स हैं वो ये बोल रहे हैं कि चाइना बेसिकली इस पर्टिकुलर चीज़ का इस्तेमाल करेगा अपना जो उनका क्लेम है साउथ चाइना सी में उस क्लेम को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए और मजबूत करने के लिए चाइना इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव को यूज़ करेगा। ठीक है, they are also worried that China is increasingly likely to find itself in direct conflict with smaller claimant states as it seeks to counter their efforts to develop fishing and energy resources in the region. अब देखिए यहाँ पर क्या था, चाइना अभी तक जो रणनीति फॉलो कर रहा था उसमें ये कर रहा था कि ये हमारा दावा है कि परासेल आइलैंड्स हमारे हैं या फिर स्पार्टली आइलैंड्स हमारे हैं, इस तरीके से चाइना यहाँ पर प्रोसीड कर रहा था। लेकिन जब ये चीज़ें अभी उतने अच्छे से काम नहीं कर रही तो अब चाइना एक नया प्रोजेक्ट लेकर आया है जिसमें कि वो ये करेगा कि अगर कोई यहाँ पर देश इंडोनेशिया है, वियतनाम है, फिलीपींस है, अगर कोई यहाँ पर एनर्जी रिसोर्सेज की एक्सप्लोरेशन के लिए या फिशिंग के लिए कुछ काम करते हैं तो चाइना उनके साथ डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में आएगा, बिकॉज वो इस प्रोजेक्ट का नाम ले देंगे कि under the blue sea 2020 project हम चाहते हैं कि यहाँ पर समुद्री पर्यावरण की रक्षा हो और आप यहाँ पे ये नहीं कर सकते हैं। सो बेसिकली चाइना अपने दावे को स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक एनवायरमेंटल एंगल यहाँ पर ले रहा है, एक एनवायरमेंटल एक्सक्यूज यहाँ पर लेकर आ रहा है in order to cut out other people जो कि यहाँ पर क्लेमेंट्स हैं, स्पेशली छोटी states such as Vietnam, Philippines, Indonesia, ऐसी स्टेट्स को टारगेट करने के लिए। यही नहीं, इसके अलावा अगर मान लीजिए अब कोई स्टेट ऐसी है जो कि वहाँ पे ऑयल एक्सप्लोरेशन करना चाहती है तो चाइना उसके खिलाफ भी वहाँ पे जा सकता है under the blue sea 2020 project. इसीलिए ये जो प्रोजेक्ट है, आप कह सकते हैं ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जहां पर चाइना मैरीटाइम टेरिटरी को कॉन्कर करना चाहता है, लेकिन कोई भी हथियार के इस्तेमाल के बगैर, किसी भी तरह की वॉरशिप के इस्तेमाल के बगैर, किसी भी तरह के अग्रेशन के इस्तेमाल के बगैर चाइना ब्लू सी 2020 के प्रोजेक्ट के अंतर्गत ही बाकी देशों को यहाँ पर रोक देगा। इसके कई सारे एग्जाम्पल्स हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखें ब्लू सी 2020 प्रोजेक्ट का एक बेसिकली एम है ये कि we will crack down on violations in offshore oil exploration and exploitation, यानी कि अगर कोई वायलेशंस करता है ऑयल एक्सप्लोरेशन और एक्सप्लॉयटेशन में तो हम उसके ऊपर क्रैकडाउन कर सकते हैं, हम उसके ऊपर शिकंजा कस सकते हैं। अब चाइना कायदे से यहाँ पे 80% of the South China Sea के ऊपर दावा करता है, तो यानी कि अगर कोई भी आकर, मान लीजिए वियतनाम है, फिलीपींस है या मलेशिया है, कोई भी आकर यहाँ पर ऑयल की एक्सप्लोरेशन या एक्सप्लॉयटेशन करता है तो चाइना ब्लू सी 2020 के अंदर उसके ऊपर क्रैकडाउन कर सकता है। This is what this project is all about. इसके अलावा कई सारे और उदाहरण हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखें चाइना और मलेशिया के बीच में हाल ही में ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, तो चाइना मलेशिया में क्या हुआ था, बेसिकली मलेशिया की एक यहाँ पर, अ, ड्रिलिंग यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट चल रहा था, जिसके चलते मलेशिया का state owned Petronas was operating within the Malaysia's exclusive economic zone.
तो मलेशिया अपने EEZ में ऑपरेट कर रही थी, लेकिन चाइना ने क्या किया, अपनी रिसर्च शिप हायांग डिजी को भेज दिया और उनको ये करने से मना कर दिया। China expressed its opposition by deploying the government research ship Haiyang Dizhi 8 together with Coast Guard vessels to follow a drill ship contracted to Malaysia's state-owned Petronas that was operating within the Malaysia's exclusive economic zone. यहाँ पर सेम चीज़ they have done with Vietnam also. मई 2019 की बात है जब Vietnam Russian state owned oil company Rosneft के साथ स्पार्टली आइलैंड्स के पास एक वैनगार्ड बैंक है, ये रहा वैनगार्ड बैंक, ये रहे आपके स्पार्टली आइलैंड्स। यहाँ पर जो वैनगार्ड बैंक है, जब यहाँ पर ऑयल एक्सप्लोरेशन कर रहा था तो चाइना ने वहाँ पर भी अपनी हायांग डिजी 8 शिप को भेज दिया और उनको मना कर दिया कि आप ऐसा ना करें। सो बेसिकली ये बाकी कंट्रीज़ के डेवलपमेंट वर्क में बाधा डाल रहा है। The Vietnamese foreign ministry said it would protect its sovereign rights to explore oil in its EEZ. अब किसी भी कंट्री के पास जो उसका EEZ होता है वहाँ पर ऑयल एक्सप्लोरेशन की राइट्स सोवरन होती हैं, यानी कि और किसी के पास वो राइट्स अवेलेबल नहीं है, केवल जिस देश का EEZ है वही वहाँ पर ऑयल एक्सप्लोरेशन कर सकता है। लेकिन China again as I am repeating अपने ब्लू सी प्रोजेक्ट के अंतर्गत और समुद्री संरक्षण के अंतर्गत, समुद्री पर्यावरण के संरक्षण के अंतर्गत इस चीज़ को अब उठा रहा है। सो बेसिकली ये चाइना की एक और तरकीब है जो कि वो साउथ चाइना सी में अपने दावे को और मजबूत करने के लिए उन्होंने सामने लाई है। और तो और अगर हम बात करें जो सी लेन्स होती हैं, इनके ऊपर भी अपने दावे को स्ट्रॉन्ग करने के लिए उन्होंने क्या कहा है, ब्लू सी इनिशिएटिव का एक ऑब्जेक्टिव है that we will combat illegal activities in shipping and other operations. लेकिन ध्यान दीजिए, जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ की इकोनॉमीज हैं वो काफ़ी हद तक डिपेंड करती हैं पोर्ट्स के ऊपर and free movement of goods and services through trade lanes in South China Sea. अगर चाइना बेसिकली यहाँ पर जो शिपिंग और अदर ऑपरेशंस को रेगुलेट करने की कोशिश करेगा तो जो फ्री मूवमेंट ऑफ गुड्स है इसके ऊपर बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ पर और जो समुद्री देश और सारे हैं, for example Malaysia, Brunei, Singapore, इन सब के ऊपर भी दिक्कतें यहाँ पर आ सकती हैं। So basically China can use the blue sea 2020 initiative to target oil exploration site of ASEAN countries and control the shipping lanes passing through South China Sea. काफ़ी बड़ा वेपन है अकॉर्डिंग टू मी, एंड जैसा कि चाइना अक्सर करता है, विदाउट फायरिंग अ बुलेट और विदाउट फायरिंग अ वेपन वो उस टेरिटरी को अपनी क्लेम करने की कोशिश करता है। I hope this is very very important और आप इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से सुनेंगे। कमेंट सेक्शन में बताइए आप क्या सोचते हैं इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के बारे में। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। Thank you for listening, stay tuned and stay.